वीमा पॉलिसी में निवेश के नाम पर अधिक मैचुरेटी रकम मिलने का जहासा देकर ठगी करने वाले एक दमपत्ती को बिल्ली से गिरफतार किया गया जिस पर दुर्ग पुलिस अधिक शक ने पत्रकार वारता कर मामले का खुलासा किया गया जिसमें बताया कि आरोपी दमपत्ती मनीशा पती संदीग चोटाला ने बीमा पॉलिसी में निवेश के नाम पर अत्यधिक में चोटी रकम मिलने का जहासा देकर ठगी करते थे जो आठ वर्सों से प्रार्थी को निवेश करने वा टावर लगाने के नाम पर पैसा जमा करवा कि संयुक्त कारवाई कर उत्तम नगर दिल्ली से आरोपी पती पतनी को गरफतार किया गया गोर तलब है कि प्रार्थी दुलार सिंग जुनवानी भिलाई निवासी द्वारा रिपोर्ट दर्ज कराए गई थी कि भीमा पॉलिसी के नाम पर गाउं के जमीन में मोबाइल टा बताते हुए विभिन इन्वेस्मेंट प्लान की जानकारी देकर विभिन मोबाइल नंबरों के माध्यम से बाचित अपने अलग-अलग बैंक खातों में रकम जमा करवा कर लगबग एक करोड 22 लाग रुपए की धोकाधरी की है जिसकी रिपोर्ट पर थाना भिलाई नगर में 424 की धारा लगाकर अपराद पंजीबत कर विवेचना मिलिया गया है जिसमें दो दिनों की रिमान पर पूछताच की जा रही है इस संबंद में पुलिस अधिक्षक डॉक्टर अभिशेक पल्लव ने अपनी प्रतिक्रिया दी करके साथ सालों में एक करोड़ बाइस लाक पर इंडियस करवा गया है जब पहले कर मैचुरिटी हुआ तो उससे डोल डाल करने लगे और उन्होंने आगे के अपने मैचुरिटी जो बॉन्ड पेपर्स मांगे देने से मना कर गया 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 पूंद बद कर गया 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 इसके बाद उन्होंने आके फायार करा है पुलिस ने जाकर दोनों को दिली से फखड़ा है पती पत्नी है इनके पाफ से काफी बैंक अकाउंट बिकेज मिले हैं काफी फार एडियां से मिले हैं हो सकता है इन्होंने बाकी भी लोग को इसी तरफे ठगी और किया होगा अभ पुलिस की हिरासत में हैं परन्तु ऐसे और कई मामले हैं जिसमें अभी तक पुलिस के हाथ पुखता सुबूत भी नहीं लगे हैं और आरोपी बेधड़क ऐसी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं देखना होगा कि पुलिस इन पर कब तक नकेल कस पाती है और पुलिस के कब तक इनके गिरेबान तक पहुँच पाते हैं क्रेंडेसियन न्यूस के लिए दुरुक से नसीम भारू की रिपोर्ट